सो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Dream11 में Trump Player का क्या मतलब होता है और Trump Player को हम कैसे पहचान सकते हैं। अगर आपको Dream11 में जो मेगा ग्रैंड लीग होता है उसमें Rank 1 में आना है ना, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है Trump Player. अगर आपके टीम में Trump Player नहीं होगा तो आप मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में कभी भी नहीं आ पाओगे। इस बात को हमेशा नोट कर लेना। मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में आने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है Trump Player. तो आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनको Trump Player के बारे में पता नहीं होता है। तो आज का ये वीडियो प्रॉपर Trump Player के बारे में होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि Dream11 में Trump Player क्या होता है, किस तरह से काम करता है और हर एक मैच में Trump Player कौन सा प्लेयर Trump Player होता है किसी भी मैच में, उसको हम कैसे पता कर सकते हैं। सब कुछ के बारे में मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। तो चलिए एक एक करके मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ के लिए, विश्वास दिलाने के लिए कुछ यहां पर मैं आपको टीम दिखाता हूं। तो यहां पर एक टीम देख सकते हो, ये वाला टीम, इसमें देखोगे ना तो एक आपका रिंकू सिंह पहला प्लेयर, एक आपका शिवम दुबे, उसके बाद आपका ये बॉल ब्रिन तीसरा प्लेयर और आपका अगला प्लेयर है मार्क अडेर। अगर ये चार प्लेयर इस टीम में नहीं होता तो शायद ये टीम Rank 1 में नहीं आता। उसके साथ साथ मैं आपको और एग्जाम्पल देता हूं ताकि आपको विश्वास हो सके, आपको ट्रस्ट हो सके कि हाँ ये चीज काम करता है। उसके बाद मैं यहां पर दिखाता हूं, ये वाला देख लेना, एक और मैच यहां पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूं, इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच में मैच हुआ था। इस पर देखना जो टीम Rank 1 में आया है उसमें भी मैं आपको दिखाता हूं। तो इसमें देखोगे ना तो पहला प्लेयर ये वाला प्लेयर देखना आर चेस, उसके बाद जेसन होल्डर और यहां से आपका अकील हुसैन। ये तीन ऐसा प्लेयर था इस मैच में। अगर इस टीम में ये तीन प्लेयर नहीं होता तो ये टीम Rank 1 में नहीं आ पाता। और भी मैं आपको टीम दिखाता हूं, थोड़ा ध्यान से समझना, थोड़ा सब्र करके वीडियो को पूरा देखो, आपको एक एक करके समझ में आने वाला है। यहां पर मैं आपको ये वाला भी टीम दिखाता हूं, इस पर जो Rank 1 में जो टीम आया है मेगा ग्रैंड लीग में, उसमें देखना अगर इस टीम में देखोगे ना तो पहला प्लेयर आपका शाई होप, उसके बाद सिमरन हेटमायर, अक्षर पटेल और मुकेश कुमार। अगर ये चार प्लेयर इस टीम में नहीं होता ना तो शायद ये टीम Rank 1 में नहीं जाता। और भी मैं आपको दिखाता हूं, इतना ही नहीं एक और मैं आपको टीम दिखाता हूं जो मेगा ग्रैंड लीग में गया है, ये वाला टीम देखना, ये वाला मैं आपको टीम दिखाता हूं ताकि आपको विश्वास हो सके।
जो टीम Rank 1 में गया है ना उसको मैं दिखाता हूं कि Trump Player होता क्या है और Trump Player काम कैसे करता है। ये वाला टीम देखो, अगर इसमें देखोगे ना तो बीएमसी कार्थी पहला प्लेयर, उसके बाद आपका सी यंग, इधर से आपका प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई, ये चार ऐसा प्लेयर था इस मैच में। अगर ये चार प्लेयर इस टीम में नहीं होता ना तो शायद ये टीम भी Rank 1 में नहीं आता। तो Trump Player होता क्या है इसको मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Trump Player होता क्या है और हम कैसे पता कर सकते हैं कि किसी भी मैच में Trump Player कौन सा प्लेयर Trump Player होता है, वो सब मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। तो यहां पर मैं आपको ये वाला टीम ले करके दिखाता हूं ताकि आपको विश्वास हो सके। ये वाला टीम देख लो जो इंडिया और आयरलैंड के बीच में मैच खेला गया था, टी ट्वेंटी मैच, उसका टीम है। और ये वो वाला टीम है जो टीम मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में जाकर डेढ़ करोड़ का विनिंग किया है। ये वाला टीम आप इजी से देख सकते हो। अब यहां पर मैं आपको जो समझाऊंगा ना उसको डिटेल में समझना। अब इस टीम में Trump Player कौन है, एक आपका रिंकू सिंह, एक आपका शिवम दुबे, एक आपका ये बॉल ब्रिन और इधर से आपका मार्क अडेर। अब ये चार प्लेयर Trump Player कैसे है, और भी प्लेयर है वो क्यों नहीं Trump Player है, ये चार ही प्लेयर क्यों ट्रंप है, वो मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। तो सबसे पहले देखना रिंकू सिंह का उस मैच में सिलेक्शन परसेंटेज कितना था, आप खुद देख सकते हो मात्र चौदह परसेंट लोगों ने उसको अपने टीम में लिया था, ओके ना। और भी मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर ये वाला प्लेयर देखो शिवम दुबे, इसका सिलेक्शन परसेंटेज कितना था उस मैच में, सिर्फ और सिर्फ सोलह परसेंट, मात्र सोलह परसेंट था उस मैच में शिवम दुबे का सिलेक्शन परसेंटेज। इतना ही नहीं, और प्लेयर देख लो, ये वाला प्लेयर देखो, ये बॉल ब्रिन, इसका सिलेक्शन परसेंटेज कितना था उस मैच में, मात्र पंद्रह परसेंट था, खुद देख सकते हो इजी से। और लास्ट प्लेयर ये वाला है देखो आपका मार्क अडेर, इस प्रकार से देख लो, इसका सिलेक्शन परसेंटेज मात्र अट्ठाईस परसेंट था। मैंने जो भी टीम आपको पीछे दिखाया है उन सभी टीम में जो मैंने Trump Player बताया ना उसका सिलेक्शन परसेंटेज कहीं ना कहीं बहुत कम होता है। तो Trump Player का मतलब क्या होता है कि जो भी मैच में आप टीम बनाते हो ना तो उस मैच का जब टॉस होता है, जब लाइनअप आता है, तो टॉस के बाद जिस प्लेयर का सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होता है वही प्लेयर उस मैच के लिए Trump Player होता है, खास करके मेगा ग्रैंड लीग में। आप इजी से देख सकते हो, समझ में आ चुका है मैंने क्या बोला। पहला Trump Player कौन है, रिंकू सिंह, उसके बाद शिवम दुबे, ए बॉल ब्रिन और इधर से आपका कडेर। रिंकू सिंह का कितना सिलेक्शन परसेंटेज था? मात्र चौदह परसेंट, सिर्फ चौदह परसेंट लोगों ने इसको लिया था। शिवम दुबे को मात्र सोलह परसेंट लोगों ने लिया था। और ये बॉल ब्रिन का सिलेक्शन परसेंटेज मात्र पंद्रह परसेंट था। इजी से देख सकते हो, इसका देखना ध्यान से, ये बॉल ब्रिन का सिलेक्शन परसेंटेज कितना था उस मैच में? मात्र पंद्रह परसेंट, सिर्फ पंद्रह परसेंट लोगों ने अपने टीम में इस प्लेयर को लिया है और इसने भी लिया था जो टीम Rank 1 में आया है, और मात्र पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है और कैप्टन इसको बना दिया है। सोच सकते हो Trump Player का पावर क्या होता है मेगा ग्रैंड लीग में। अगर आपको रियल में मेगा ग्रैंड लीग जीतना है, मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में आना है ना, तो Trump Player पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अगर आपके टीम में Trump Player नहीं होगा ना तो मेगा ग्रैंड लीग कभी भी नहीं जीत पाओगे, क्योंकि मेगा ग्रैंड लीग में ये मायने नहीं रखता है कि आप अपने टीम में किस प्लेयर को लेते हो, बल्कि मेगा ग्रैंड लीग में ये मायने रखता है कि आप अपने टीम से किस प्लेयर को ड्रॉप करते हो, क्योंकि मेगा ग्रैंड लीग में बहुत ज्यादा कंपटीशन होता है। ऑलरेडी आपको पता है, आपको वैसा नहीं करना है जो लाखों करोड़ों लोग कर रहे हैं, आपको वैसा करना है जो लाखों करोड़ों लोग करने की तो दूर बात, वो लोग सोच भी नहीं पाते हैं। तो यही होता है Trump Player का पावर, मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया है। और एक बात याद रखना, चाहे कोई भी मैच ले लो, जो मैंने आपको पीछे दिखाया ना, इतना सारा मैच के बारे में टीम दिखाया, चाहे कोई भी मैच ले लो, हर एक मैच में तीन से चार ऐसा प्लेयर होगा जो Trump Player होता है। चाहे कोई भी मैच लेना, उस मैच में देख लेना जो टीम मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 पर जाती है और उस टीम को देखोगे ना तो उस टीम में आपको तीन से चार ऐसा प्लेयर मिलेगा जिसका सिलेक्शन परसेंटेज कहीं ना कहीं तीस परसेंट से कम होता है और वही प्लेयर Trump Player होता है। एक बार मैं आपको एग्जाम्पल के लिए समझा देता हूं, ये वाला टीम आप लोगों ने देख लिया है, एक और मैं आपको टीम दिखाता हूं ताकि आपका जो दिमाग है ना वो थोड़ा खुल सके कि मेगा ग्रैंड लीग में क्या होता है। अब यहां पर मैं आपको एक और टीम दिखाता हूं, ये वाला टीम ध्यान से देखना, ये वाला टीम देखो, ठीक है। इस पर मैं जाता हूं और जो टीम इस मैच में मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 पर आया है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझाता हूं। ये वाला टीम देख लो, इसमें Trump Player कौन है वो मैं सबसे पहले आपको समझा देता हूं। तो पहला प्लेयर आपका ये वाला बीएमसी कार्थी, पहला प्लेयर Trump Player है। उसके बाद आपका सी यंग दूसरा प्लेयर, उसके बाद आपका प्रसिद्ध कृष्णा तीसरा प्लेयर और एक आपका रवि बिश्नोई। अब Trump Player क्यों है वो थोड़ा ध्यान से समझना। पहला प्लेयर देखो बीएमसी कार्थी, इसका सिलेक्शन परसेंटेज उस मैच में मात्र आठ परसेंट था। खुद देख सकते हो भाई, आप इजी से देख लो, मात्र आठ परसेंट लोगों ने, सिर्फ आठ परसेंट लोगों ने उसको उस मैच में सेलेक्ट किया था अपने टीम में और इसको क्या किया है, कैप्टन कर दिया है। आप इजी से देख सकते हो। उसके बाद देखो सी यंग का सिलेक्शन परसेंटेज कितना था उस मैच में, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह परसेंट, मात्र पंद्रह परसेंट लोगों ने अपने टीम में लिया था उस मैच में सी यंग को।
समझ में आ चुका है मैंने क्या बोला। उसके बाद मैं आपको और भी टीम दिखाता हूं। ये वाला टीम देखना, इसमें देखो आपका प्रसिद्ध कृष्णा, इस प्लेयर को देखोगे ना तो मात्र इसका सिलेक्शन परसेंटेज 26% था उस मैच में, मात्र 26% लोगों ने इसको अपने टीम में लिया था, सोच सकते हो। उसके बाद देखो यहाँ पर एक और मैं प्लेयर दिखाता हूँ, ये वाला देखो किधर गया, रवि बिश्नोई, मात्र इसको उस मैच में कितना लोगों ने लिया था, सिर्फ और सिर्फ सैंतीस परसेंट लोगों ने अपने टीम में लिया था। और देख लो कैप्टन और वाइस कैप्टन आपका Trump Player ही है, कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो यही होता है Trump Player, चाहे कोई भी मैच ले लो, हर एक मैच में तीन से चार ऐसा प्लेयर होगा जो Trump Player होता है। अगर आपको विश्वास नहीं होता है तो जो टीम Rank 1 में जाता है उसके टीम को देखना, उसमें आपको तीन से चार ऐसा प्लेयर मिलेगा ही मिलेगा जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होगा, और अगर नहीं होगा ना तो वो टीम Rank 1 में नहीं जाएगा, ये हमेशा याद रखना। तो यही होता है Trump Player, और Trump Player कैसे काम करता है वो भी मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है। आपने यहाँ पर एक चीज ऑब्जर्व किया होगा कि जो मैंने टीम दिखाया है ना, उसमें जो कैप्टन और वाइस कैप्टन है कहीं ना कहीं Trump Player ही है, ठीक है ना। तो जब भी आप कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हो ना तो Trump Player को बनाने का प्रयास करना। आप खुद सोचो ना भाई, इस टीम में कैप्टन उसको बना दिया है, बीएमसी कार्तिक को कैप्टन बनाया है इस बंदे ने, जिसको मात्र आठ परसेंट लोगों ने लिया है अपने टीम में, जिसका सिलेक्शन परसेंटेज उस मैच में मात्र आठ परसेंट था और इसको कैप्टन कर दिया है। लेकिन आप कभी भी ऐसा करते ही नहीं हो, आप डर जाते हो, इसीलिए मेगा ग्रैंड लीग में आपको रिस्क लेना पड़ेगा। Trump Player कैसे काम करता है वो मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है, समझ में आ चुका है। तो यही होता है Trump Player का पावर। और जो मेरा Telegram Channel है ना, उसमें मैं आपको हर एक मैच का Trump Player देता हूं और फिक्स प्लेयर भी देता हूं। और Trump Player वैसा Trump Player देता हूं जो हंड्रेड परसेंट काम करता है और बहुत सारे लोग अच्छा खासा विनिंग भी करते हैं मेगा ग्रैंड लीग में, जो मैं Trump Player देता हूं। तो Telegram Channel में जुड़ जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर वहां पर एक बार जुड़ जाओगे ना तो आपका हर एक मैच में विनिंग कराने की गारंटी मेरा है, और मेगा ग्रैंड लीग तो आप पूरा जीतोगे, ये मेरा गारंटी है। क्योंकि वहां पर मैं आपको Trump Player हर एक मैच का देता हूं जो हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल होता है और हंड्रेड परसेंट रियल होता है। तो Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी जुड़ जाना। समझ में आ चुका है। तो इस वीडियो में मैंने आपको पूरा डिटेल में समझा दिया है कि Trump Player होता क्या है, मेगा ग्रैंड लीग में कैसे काम करता है, और मेगा ग्रैंड लीग जीतने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है Trump Player. और Trump Player को कैसे पहचानोगे, जो भी मैच में टीम बनाते हो उस मैच का जब टॉस होता है तो टॉस के बाद जिस प्लेयर का सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होता है वही प्लेयर उस मैच के लिए Trump Player होता है। लेकिन यहां पर एक बात याद रखना जब भी लाइनअप होता है, जब भी टॉस होता है ना, तो जिस भी मैच में टॉस होता है तो उसके बाद आपको उस मैच में कम से कम पाँच से छः ऐसा प्लेयर दिखेगा जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम होता है। तो आपको अपने टीम में टोटल पाँच से छः प्लेयर को नहीं लेना है, बल्कि अलग अलग कॉम्बिनेशन करना है। जैसे कि मान लो पांच प्लेयर ऐसा आया जिसका सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट से कम है, तो एक ही टीम में पांच प्लेयर को मत लेना, अलग अलग कॉम्बिनेशन करना। जैसे कि एक टीम में तीन प्लेयर को ले लिया, दूसरे टीम में दो प्लेयर को ले लिया। अगर छह प्लेयर आता है तो आपको एक ही टीम में टोटल छह प्लेयर को नहीं लेना है, एक टीम में तीन प्लेयर ले लो, अगले टीम में तीन प्लेयर को ले लो। तो इस प्रकार से आपको कॉम्बिनेशन करना है। तो यही होता है Trump Player. और फिर से मैं आपको वही बोलूंगा, अगर आपको मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में आना है ना हंड्रेड परसेंट, तो Trump Player पर फोकस करना पड़ेगा। Trump Player पर जितना एनालिसिस करोगे ना उतना जल्दी आप मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 आओगे। और अगर आपसे कोई बोलता है ऐसा कर लो वैसा कर लो, प्राइम टीम ले लो, ये कर लो वो कर लो, तो मेगा ग्रैंड लीग जीत जाओगे, तो कभी भी नहीं जीत पाओगे। आप खेलते खेलते पागल हो जाओगे, फिर भी आप मेगा ग्रैंड लीग में Rank 1 में नहीं जा पाओगे। अगर आपको सच में हंड्रेड परसेंट रियल में Dream11 में जो मेगा ग्रैंड लीग होता है उसमें Rank 1 में जाकर लाखों और करोड़ों में विनिंग करना है ना, तो एक ही तरीका है, Trump Player पर फोकस करना शुरू कर दो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। और चैनल पर पहली बार आए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो मिलता रहता है। और हाँ, Telegram Channel में जुड़ जाना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि वहां पर मैं आपको हर एक मैच का हंड्रेड परसेंट फ्री में टीम देता हूं, चाहे वो स्मॉल लीग का टीम हो, चाहे वो ग्रैंड लीग का टीम हो। और साथ ही साथ मैं आपको मेगा ग्रैंड लीग के लिए उस मैच के लिए Trump Player भी देता हूं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जल्दी से जल्दी जुड़ जाना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।